Hi guys, welcome to Study Couch. तो आज हम maths tricks के इस सेगमेंट में बात करेंगे prime numbers या फिर अभाज्य संख्या के बारे में, वो क्या होती हैं और उनको कैसे पता लगाया जाए कि कौन सी prime number है, कौन सा prime number नहीं है, उसके लिए क्या क्या tricks हैं। दो इंपॉर्टेंट tricks हैं, उन सब के बारे में पूरा डिटेल में हम बात करेंगे। ठीक है, नॉर्मली एग्जाम्स में इस टाइप से क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं कि इनमें से कौन सा prime number नहीं है। सो इसको फाइंड आउट करने के लिए आपको ये tricks पता होनी चाहिए, जिसकी हेल्प से आप काफ़ी इजीली और कम टाइम में फाइंड आउट कर पाएंगे। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि prime numbers या फिर अभाज्य संख्या जो होती हैं ये एक्चुअली में होती क्या है। वो संख्याएं या वो नंबर्स जिनको खुद के अलावा एक से डिवाइड किया जा सके, ठीक है, या तो एक से या फिर उस खुद नंबर से डिवाइड किया जा सके, उसके अलावा किसी और से डिवाइड ना किया जा सके, उन नंबर्स को हम prime numbers बोलते हैं। ओके, और जो एक है इसको prime number में काउंट नहीं किया जाता है। ओके, और सबसे छोटा जो prime number है, अगर हम बात करें सबसे छोटा prime number वो दो है। ठीक है, और ये एक ओनली इवन prime number है, मतलब ओनली सम अभाज्य संख्या है दो। ओके, और लोएस्ट जो विषम prime number है या फिर ऑड prime number जो है वो तीन है। ठीक है, और कुछ prime numbers को हम देख लेते हैं। ठीक है, ऐसे ही prime numbers जो है जैसे एक से सौ तक में कौन कौन से prime number हैं, दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस, तेईस, twenty nine, thirty one, thirty seven, forty one, forty three, fifty three, sorry forty seven, fifty three, fifty nine, sixty one, sixty seven, seventy three, seventy nine, eighty three, eighty nine and ninety seven. ये एक से हंड्रेड तक में ये prime numbers हैं। ठीक है, ऐसे ही हंड्रेड से टू हंड्रेड में ये prime numbers हैं। ओके, सो एक बार मतलब ओवरव्यू पता होना चाहिए कौन कौन से prime number हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि हर prime numbers को सीधा रटना है, ठीक है, उसके लिए ट्रिक है कि कैसे पता करना है। ओके, सो अब हम ट्रिक पे चलते हैं। फर्स्ट ट्रिक ये है कि अगर वो नंबर जिसको हम चेक कर रहे हैं वो फोर्टी नाइन से छोटा है तो सीधा हम देखेंगे कि वो तीन से डिवाइड किया जा सकता है या नहीं। ओके, और अगर वो तीन से डिवाइड नहीं किया जा सकता तो वो है prime number. ओके, अगर वो नंबर फोर्टी नाइन से कम है, जैसे कि फोर्टी सेवन है, सैंतालीस है, ठीक है, अब सैंतालीस को अगर हम तीन से डिवाइड करेंगे तो परफेक्टली डिवाइड नहीं किया जा सकता, ठीक है, इस वजह से फोर्टी सेवन जो है वो prime number है। ओके, और अगर वो नंबर फोर्टी नाइन से बड़ा है और एक सौ इक्कीस, वन ट्वेंटी वन से कम है, इस रेंज के बीच में आता है अगर वो prime number जिसको हम चेक कर रहे हैं, तो उसको हम डिवाइड करके देखेंगे तीन और सात से, ठीक है। पहले तीन से करेंगे, ठीक है, तीन से नहीं है, फिर उसके बाद सात से करेंगे, ठीक है। और उसको हम ऐसा भी कर सकते हैं कि अगर हमें 49 से 121 के बीच के अगर प्राइम नंबर्स पता हो, जैसे 77, 91 और 119, अगर हम इन तीनों को याद रख लें कि इन 49 से 121 के बीच में ये तीन आते हैं, तो और इन तीनों में से ये नंबर नहीं है, ठीक है, तो हम इसको सिर्फ तीन से डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर हम देखें 61 जो है, ठीक है, 61 को सबसे पहले हम तीन से डिवाइड करेंगे तो कम्प्लीटली मतलब डिवाइड नहीं होगा, ठीक है। सेवन से करके देखेंगे तो भी नहीं होगा, ठीक है। सेवन इंटू नाइन करते हैं सिक्सटी थ्री आता है, ठीक है। तो या तो हम ऐसे कर सकते हैं या फिर ऐसे कर सकते हैं, हम इसको देख लें कि ये ना तो सेवेंटी सेवन है, ना नाइन्टी वन है, ना वन नाइनटीन है, ठीक है, और इसको हम सीधा तीन से डिवाइड कर देंगे, ओके, तो पता चल जाएगा कि ये prime number है कि नहीं है। तो तीन से डिवाइड ये होगा नहीं, तो सिक्सटी वन prime number हो जाएगा, ओके। और अगर वो नंबर जिसको हम चेक कर रहे हैं वो 121 से 169 के बीच में है, ठीक है, तब हम उसको चेक करने के लिए पहले तीन से डिवाइड करके देखेंगे, फिर सात से, फिर ग्यारह से, ठीक है, इन तीन नंबर से हम इसको डिवाइड करके देखेंगे। और अगर हम ये चीज़ याद कर लें कि 133, 143 और 161, ठीक है, ये prime number नहीं है, तो हम इसको तीन से भी डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा कि इन नंबर्स को भी याद रखो फिर उसके बाद डिवाइड करो, तो डायरेक्टली हम ऐसा ही कर लेंगे कि अगर वो नंबर 121 से 169 के बीच में है तो तीन, सात और ग्यारह इन तीनों से डिवाइड करके देख लेंगे। सबसे पहले तीन से, फिर सात से, फिर ग्यारह से। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम देखें 149 जो है, 149 को अगर हम तीन से डिवाइड करेंगे तो कम्प्लीटली डिवाइड नहीं होगा, ठीक है, तो वहीं पे हो जाएगा सीधा, वहीं पे prime number है, ओके। और कंप्लीटली अगर इसको हम देखें तो जीरो से 49 तक हमको तीन से डिवाइड करना है, ठीक है, और 49 से वन ट्वेंटी वन तक तीन और सात से डिवाइड करना है, और 121 से 169 तक तीन, सात और ग्यारह से, ओके। अब बात करते हैं ट्रिक नंबर टू की, जो कि काफ़ी आसान है ट्रिक नंबर फर्स्ट के कंपैरिजन में, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले करना क्या है कि जो भी नंबर्स का हमें चेक करना है, ठीक है, उसका सबसे पहले इसका स्क्वायर रूट निकालना है, ठीक है, और स्क्वायर रूट की एक रेंज निकालनी है। जैसे मान लो कोई भी नंबर है, ठीक है, उसका स्क्वायर रूट की वैल्यू ए और बी के बीच में आती है, ठीक है। तो हमें यहाँ पे बी को लेना है, ठीक है, और बी को लेने के बाद में हमें बी से पहले के जो जो prime numbers हैं उनसे चेक करना है कि वो जो मेन नंबर जो हमारा जिसका हमने स्क्वायर रूट निकाला है वो डिवाइड होता है कि नहीं, ठीक है। अगर डिवाइड नहीं होगा तो वो prime number हो जाएगा। ओके, जैसे एग्जांपल से समझते हैं, काफ़ी इजीली समझ में आ जाएगा। जैसे 239 जो है वो prime number है कि नहीं है, ठीक है। तो 239 का सबसे पहले हमें क्या निकालना है, स्क्वायर रूट, ठीक है। स्क्वायर रूट अगर हम 239 का करेंगे तो वो 15 और 16 के स्क्वायर के बीच में आएगा, ठीक है, 15 और 16 के बीच में आएगा, ठीक है। और किसी भी नंबर का स्क्वायर रूट कैसे इजीली निकालें उसके लिए स्टडी काउच के चैनल पे आप लोगों की वीडियो मिल जाएगी, आप लोग वहां से देख के निकाल सकते हैं, ठीक है। सो इसका स्क्वायर रूट 15 और 16 के बीच में आएगा, तो अब हमें लेना क्या है, 16। 16 को हम कंसीडर करेंगे और 16 से पहले की जो जो prime numbers हैं, जैसे 2 है, 3 है, 5 है, 7, 11 और 13 जो है, इन सब से हम इसको डिवाइड करके देखेंगे 239 को, ठीक है। अगर 239 इनसे डिवाइड नहीं होता है तो 239 prime number है, ठीक है। और 239 इन सब से डिवाइड हो नहीं रहा है तो ये सीधा prime number हो जाएगा। ओके, अब इन दोनों tricks को अगर हम कंपेयर करें कि किस में कम टाइम लगेगा, उस हिसाब से आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। मैं आप लोगों को यहाँ पे प्रोवाइड कर देता हूँ। जैसे 171 का हमें prime number और नॉन prime number चेक करना है, तो फर्स्ट ट्रिक में हम सबसे पहले क्या करेंगे, देखेंगे 171। अब हमने फर्स्ट ट्रिक पढ़ी थी 121 से 169 नंबर तक, ठीक है। और धीरे धीरे उसमें क्या होता रहा, सबसे पहले 5 था, फिर 5 7 हो गया, फिर 5, सॉरी सबसे पहले 3 था, फिर 3 5 7 हो गया, फिर 3 5 7 11 हो गया, ठीक है। इस टाइप से उसमें बढ़ रहा था डिवाइड करने के लिए। और अब 171 जो है वो 169 से बड़ा है और 169 तक ही हमने देखा था। तो अब हम करेंगे क्या कि जो 3 5 7 11 यहाँ से स्टार्ट करते चलेंगे, ठीक है। इनसे देखेंगे कि इनसे इसको डिवाइड किया जा सकता है नहीं, ठीक है। तो, तो इसको अगर हम डिवाइड करके देखें, ठीक है, 3 से ही डिवाइड किया जा सकता है इसको, 171 को 3 से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, 57, ठीक है। तो अब कंप्लीटली डिवाइड हो गया 3 से, तो 3 से डिवाइड हो गया तो मतलब ये prime number नहीं है, ठीक है। अगर 3 से डिवाइड नहीं होता तो फिर हम 5 से चेक करते, अगर 5 से भी नहीं होता तो फिर 7 से चेक करते, इस टाइप से जाते हम, ठीक है। और जैसा स्टार्टिंग में वहाँ पे क्वेश्चन था एक, कौन सा prime number नहीं है, ठीक है, उसमें हम ऑप्शन के थ्रू अगर 3 5 7 11 से ऐसे चलेंगे तो इजीली पता चल जाएगा, सीधा आंसर निकल जाता है, ओके। और अगर हम इस क्वेश्चन को ट्रिक सेकंड से सॉल्व करें तो 171 का सबसे पहले हमें रूट निकालना है, ठीक है, तो 171 का जो रूट की वैल्यू होगी वो 13 और 14 के बीच में होगी। ठीक है, 13 का स्क्वायर होता है 169, ठीक है, इससे बड़ा होगा और 14 से छोटा होगा। ठीक है, तो अब हमें यह करना क्या है, 14 को लेंगे। ठीक है, 14 को लेने के बाद 14 से पहले के जो prime numbers हैं 2, 3, 5, 7, 11, 13, इन सबसे हम इसकी डिविजिबिलिटी चेक करेंगे। ठीक है, इन सबसे इसको डिवाइड किया जा सकता है या नहीं। ठीक है, तो यहाँ पे भी 3, 5, 7, 11 है और जैसे कि यहाँ पे देखा था हमने 3 से डिवाइड हो रहा था 57। ठीक है, तो इस वजह से ये prime number नहीं होगा। ठीक है, अगर डिवाइड हो जाता है तो prime number नहीं है और अगर डिवाइड नहीं होता है तो prime number है। ठीक है, इस टाइप से हम किसी भी नंबर को पता लगा सकते हैं कि वो prime number है कि नहीं, काफ़ी इजीली। और अगर आप पंद्रह बीस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेंगे तो टेन सेकेंड के अंदर में ही आप इसका सीधा आंसर निकाल सकते हैं। ओके, सो आज के लिए बस इतना ही। Hope you guys find it useful and if you find it useful then do like, share and subscribe to Study Couch. Thanks for watching and have a good day.